सिरिफ मोदी जी इस दी ओनली टारगेट और महिलाओं पे कहीं पर भी सानबूती और महिलाओं के फेवर में एक भी शब्द ये विपक्ष का मुझे सुनाई नहीं दिया ये सदन में पार्लमिन में जिसने भी ये पॉपसली ये वीडियोज वाइरल किये और समाज में गरह में लाकर उनकी बदनामी करने का जो काम विपक्ष ने किया है इसके उपर चौकशी होकर इस पर जांच होनी चाहिए और उनको सजा मिलनी चाहिए सर सर मेरा प्रशन है इस विपक्ष को कि महिलाओं की इस्तमाल आप राजनीती के लिए किया जा रहा है महिलाओं को राजनीती का रोटिया बनाकर उस पे सेका जाने का इस्तमाल हमारी महिलाओं के नाम पर किया जा रहा है अपने अपने राना नो confident motion जो लाया इसका विरोध करती हूँ और हमारे आज सुबह से जबचे debate चुरू हुई है 12 बजे से जबचे अगर हमने देखा तो विपक्ष अगर बात कर रही है ये ये no confident motion लाया ही इसके लिए गया था कि महिलाओं पर होते हुए अत्याचार जो हुए हैं मनीपूर में जो अत्याचार हुआ है उसके विरोध में उसके उपर चर्चा होनी चाहिए करके ये अव विश्वास प्रस्ताव ये सदन में लाया गया है हम महिला हैं ये पार्लिमेंट में बैठी हुई हम महिला महिला, मा, फिर सांसद हैं, जब ये सदन में हम बैट कर देखना हैं, सुबह से देख रही हूँ, विपक्ष ने जितने ने भी, इस पे कहा है, सिरिफ मोदी जी is the only target, और महिलाओं पे कहीं पर भी सानुबूती, और महिलाओं के फेवर में एक भी शब्द, ये विपक्ष का म मुझे सुनाई नहीं दिया, ये सदन में, पार्लमिन में, जब भी बोल रहे हैं, मनीपूर में जो अत्याचार हमारी महिलाओं पे हुआ है, वो 38 सबसे खराब, जो ये हुआ है मनीपूर में, उसका सभी ने निशेद करना चाहिए, हम महिलाओं, पुरूष, हमारे भाई, ये पार्लमेंट में, जितने लोग प्रेजन करते हैं, सभी ने इसका निशेद किया है, पर विपक्ष को मेरा एक प्रश्न है, चार तारीक को हुई हुई घटना को, जुलाई के पार्लमेंट के एक दिन पहले, वो पार्लमेंट के पॉपोसली वो वीडियो को वाइरल करते हैं और हमें जब पत्रकार आके वो वीडियो दिखाते हैं madam you know about this video what is happening in Manipur please give us some bite or some view of yours I said which video what happened in Manipur it happened only in fourth fourth 4 में को हुई घटना को जुलाई में जब पार्लमेंट होता है एक दिन पहले पत्रकार आके वो news वीडियो हम लोगों को दिखाता है मैं मांग करती हूँ हमारी सरकार से कि जिसने भी ये पॉपसली ये वीडियोज वाइरल किये और समाज में महिलाओं को इस सभागर में लाकर उनकी बदनामी करने का जो काम विपक्षनी किया है इसके उपर चौकशी होकर इस पे जांच होनी चाहिए और उनको सजा मिलनी चाहिए सर जितना जिसने किया हुआ कृत है जो जितना जिम्मेदार वो है समाज में इस तरीके से महिलाओं पर हुई अत्याचार को खुले आ मीडिया में लाकर सोशल मीडिया में प्रचार प्रसार करने का जिनोंने काम किया उसका हम लोगों ने निशेद इस पार्लमेंट से करना चाहिए आज इस विपक्ष में इन लोगों ने लाई हुई नो कॉन्फिडेंट मोशन को आज इनको एक प्रश्न है इनके यहाँ पर एक भी विपक्ष में बैठी हुई महिला सुनने के लिए ये नहीं है कि जो सत्ता में बैठी है कि वो सरकार इनके बारे में महिलाओं के बारे में कितनी सीरियस है अगर ये सीरियस है सर लास्ट वीक राजेस्तान में हुई हुई घटना के बारे में एक भी विपक्ष ने उसका उलेख नहीं किया सर जब एक महिला के साथ नाबालिक के सांथ में अत्याचार होता है उसका रेप किया जाता है इतनी बुरी तरीके से और कोईले में डाल कर उसकी आंखरी सांस निकलने तक उसे जलाया जाता है और फिर जो बचता है उसे पानी में बाया जाता है सर मेरा प्रशन है इस विपक्ष को कि महिलाओं की इस्तमाल आप राजनिती के लिए किया जा रहा है महिलाओं को राजनिती का रोटिया बना कर उस पे सेखा जाने का इस्तमाल हमारी महिलाओं के नाम पर किया जा रहा है विपक्च से ये प्रश्ण मेरा है कि अगर मनीपूर की महिला हमारे लिए सभी के लिए सम्मानी निया हैं हमारे देश में रहने वाली हर महिला हमारे लिए हमारा मान सम्मान हमारा गर्व है क्योंकि हम भी वह महिला हैं मैं विपक्स से पूछती हूं कि अगर मनीपूर की महिलाएं आपको इतनी महत्वपूर्ण रखती हैं तो चार में को आपकर डेलीकेशन वहाँ क्यों नहीं जाता, तीन महीने के बाद पारिलमेंट चुरू होने के बाद, आपके विपक्स का पार्लेमेंट का पूरी टीम बनाकर आप वहाँ जाकर चायक लिए क्या दिखाना चाथे हैं, फोटो खीचने के लिए, वीडियो बनाने की लिए, उस तक राजेस्थान क्यों नहीं गया, पार्लामेन के विपक्ष के इन्होंने उत्तर देना चाहिए, ये मोधी जी को पूछते हैं, वो मौन क्यों है, मैं विपक्ष को पूछती हूँ, राजेस्थान की घटना पे विपक्ष मौन क्यों है, बंगला में हुई हुई, बंगला द अगर पूर्शों को एक गंड़ा दिया जा रहा है तो हम महिलाओं को एट लिस्ट पांच साथ मिनेट देना ही चाहिए सर लास्ट लास्ट सर हमारे आज MP हमारे कलीग ने महारास्ट्र से श्रीकान जी ने हनुमान चालीसा इधर पठन करके दिखाया हमारे महारास्ट्र में भी S.T. महामंडल में काम करने वाली महिला हैं मैं सांसद नहीं सांसद एक तरफ और महिला होने के नाते जब मैंने सिर्फ एनौंस किया मला भीती बाटत नहों थी श्रीकान जी आज जब आप यहां पे हनुमान चालीसा का पठन कर रहे थे सिर्फ मैंने नाम लिया तक हनुमान चालीसा पठन करूंगी तो घर से घसीट के चौदा दिन जेल में और दो दिन लॉक अप में रखा था पर आज मोगी जी की सरकार है यह पारलमेन में ऐसा अत्याचार कोई किसी पे करेगा नी और S.T. महामंडल की महिला है जब अपने हक के लिए डॉक्टर बाबासाइब अमबेटकर ने हमें लड़ना सिखाया है अपने हकों के लिए रोड पे आकर अपनी आवाज बनना सिखाया है वो ही आवाज जब महिला आए S.T. महामंडल की महाराश्टर में उठा रही थी तो वो महिलाओं को उठा कर लॉक अप में करीबन एक महिना उन्हें सड़ने के लिए फेक दिया गया था तब ये विपक्ष कहा गया था तब ये विपक्ष ने मौन धारन क्यूं किया था ये इस चीजें भी इनको उत्तर देना चाहिए सिर्फ मनीपूर महिलाएं महिलाओं पे अत्याचार महिलाओं पे होने वाली पीडा ये इनका विशे नहीं सिर्फ मोदी जी का नाम है तो इनको विरोध करना है ये ही इनका अजेंडा बना है ये क्या नारा दे रहें ये क्या नारा दे रहें इंडिया ये क्या नारा दे रहे हैं sir India, एक सेकंड sir, sir, last one minute, sir last one minute, you have made your point, sir one minute, ये विपक्स क्या नारा दे रहे हैं, कि India, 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 अरे India ही मोदी जी को बनाई है, India ने ही मोदी जी को ये पार्लेमेंट हाउस में ऐसे प्राइम मिनिस्टर लाई है, आज भी India मोदी जी के साथ है, ये विप देना ही पड़ेगा, ये मेरा प्रश्न विपक्स को है, मजीतना ही कहती हूं sir, माइलाओं का इस्तमाल, राजनीती, रोटियां सेखने के लिए नहीं है, माइलाओं का सम्मान करना सीखे विपक्स के लोग